नमस्कार मित्रों, मैं युवराज तिवारी आपका NIRNAY ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करते हैं। आज मित्रों आधुनिक भारत में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ लेके आए हैं। आधुनिक भारत के जो भी प्रमुख विद्रोह हैं, आज हम उन विषयों पर आपसे चर्चा करने वाले हैं। तो मित्रों, अब ये जो आधुनिक भारत का जो प्रमुख विद्रोह हुआ वह कहाँ से हम ले? क्या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद से लें कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले लें? तो ये बाद और पहले हम दोनों लेंगे। अभी हमने आपसे चर्चा कर लिया है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में। अब मित्रों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कोई अचानक थोड़ी नहीं हो गई कि अचानक सैनिकों के अंदर गुस्सा आया कि आप जो राइफल का यूज कर रहे हैं उसमें, उसके कारतूस में इन सब चीज़ों का, गाय और सुअर के मांस उसमें मिले हुए हैं, तो अचानक विद्रोह हिंदू और मुस्लिम मिलकर शुरू कर दिए। तो अचानक विद्रोह तो थोड़ी नहीं हुआ। यह विद्रोह मित्रों कई चीजों का परिणाम था। वह परिणाम क्या था? तो आपसे हमने चर्चा की थी कि ब्रिटिश कालीन जो भू राजस्व नीतियां थी, ब्रिटिश कालीन जो भू राजस्व नीतियां थी, वह भी इसका परिणाम निकल के आया विद्रोह का, क्योंकि यह जो भू राजस्व नीति थी वह किसानों के लिए शोषणकारी थी। मित्रों, आपने पढ़ा होगा रैयतवाड़ी, महालवाड़ी, ये सब अस्थायी बंदोबस्त, इन सब पे हमने बहुत ही अच्छे से चर्चा किया है। फिर उसके बाद लॉर्ड डलहौजी और वेलेजली, इन सब की जो व्यापगत और सहायक संधियां थी वह बहुत ज़्यादा दमनकारी थी, जिससे लोगों के अंदर असंतोष निकलकर बाहर आया। और फिर कई मित्रों चीज़ें थी जो असंतोष का कारण बना, जैसे ब्रिटिश जो है भारतीयों पर शासन कर रहे थे, उसका प्रमुख कारण शोषणकारी ही था। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश में उस वक्त इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, औद्योगिक क्रांति का जन्म हो चुका था। अब मित्रों, औद्योगिक क्रांति का जन्म हुआ है तो इनको रॉ मटेरियल कहाँ से मिलेगा? जो कच्चे माल है, तो वो कच्चे माल का स्रोत मित्रों कहाँ पे था? भारत में था। इसीलिए ये भारत में ब्रिटिश जो है शोषण करते थे भारतीयों को। क्यों? कच्चे माल के लिए, क्योंकि उनके यहाँ औद्योगिक क्रांति का जन्म हो चुका था, तो औद्योगिक क्रांति के लिए कच्चे माल भारत से ही ये ले जाते थे। इसी कारण इन्होंने रेलवे का विकास किया और भी तमाम प्रकार की चीज़ों का विकास का मात्र एक ही उद्देश्य था, शोषणकारी। तो मित्रों, लोगों के अंदर असंतोष तो उत्पन्न होगा, उस असंतोष के कारण हम कई विद्रोह को देखेंगे, जिसमें संन्यासी विद्रोह, फकीर विद्रोह, पाइक विद्रोह, अहोम विद्रोह, फराजी विद्रोह और तमाम प्रकार के जितने भी विद्रोह हैं, हम आज उस पर चर्चा करेंगे। इसके पहले मित्रों, आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना आप न भूलिए। मित्रों, शेयर थोड़ा करिए आप लोग आप लोग शेयर करेंगे तो अधिक से अधिक लोग आपके इस चैनल से, NIRNAY ACADEMY के चैनल से जुड़ेंगे और उसका लाभ उठाएंगे। मित्रों, यहाँ पे आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें लेकर आ रहे हैं, तो इन सब चीज़ों का और लोगों को भी फ़ायदा उठाने दीजिए। तो आप शेयर करिए अपने मित्रों में, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे आप लगाइए मित्रों। और मित्रों, आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी जो हर वीडियोज़ में मैं देते आ रहा हूँ, वो इस बार भी दे रहा हूँ। तो NIRNAY ACADEMY का टेलीग्राम एक चैनल है, तो जल्दी से जल्दी आप NIRNAY ACADEMY के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए मित्रों, क्योंकि बहुत जल्दी NIRNAY ACADEMY के टेलीग्राम पे एक ऑफ़र आने वाला है। वह ऑफ़र जो है सीमित समय तक ही रहेगा, तो इस कारण जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए और उसका लाभ उठाइए, क्योंकि यह लाभ सीमित समय के लिए है। तो NIRNAY ACADEMY के टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप NIRNAY ACADEMY के टेलीग्राम से जुड़ने के लिए टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करिए और उस पर लिखिए कैपिटल लेटर में NIRNAY ACADEMY PRAYAGRAJ, NIRNAY ACADEMY PRAYAGRAJ, और फिर आप तुरंत उस टेलीग्राम से जुड़ेंगे जहां पे संस्था के प्रमुख अध्यापक आपसे एमसीक्यू हल करवा रहे हैं और वहां पे आप लाभ उठाइए। ठीक है मित्रों, आइए हम स्टार्ट करते हैं प्रमुख विद्रोह। तो मित्रों, सबसे प्रमुख विद्रोह में से एक है सन्यासी विद्रोह। कहाँ पे हुआ? बंगाल में। कब हुआ? 1770 से 1820। इसका प्रभाव क्षेत्र कहाँ कहाँ था? तो ढाका, रंगपुर तथा मैन-, मैमनपुर में इसका, इस विद्रोह का प्रभाव देखने को मिला। इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो मंजू शाह एवं देव चौधरानी। आपसे एग्जाम में पूछ लिया कि सन्यासी विद्रोह के प्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन-कौन थे, तो मंजू शाह एवं देवी चौधरानी जो थी वो प्रमुख नेतृत्वकर्ता थी। इसका प्रभाव क्षेत्र कहाँ था? तो ढाका, रंगपुर और मैमनपुर। अब आपसे एक किताब पे चर्चा करेंगे, उपन्यास पे। तो बंकिम चंद्र चटर्जी की एक लिखित उपन्यास थी आनंद मठ। तो आनंद मठ जो था मित्रों, उसका कथानक जो था वो सन्यासी विद्रोह पर ही आधारित था। ठीक है मित्रों, तो यह आप नोट कर लीजिएगा।
एक तो आनंद मठ किसके द्वारा लिखी गई पूछा जाता है एग्जाम में, जरूर पूछा जाएगा भी, तो बंकिम चंद्र चटर्जी। पूछ लिया किसका कथानक किस पे आधारित, तो सन्यासी विद्रोह पर। ठीक है मित्रों, तो यह आप नोट कर लीजिएगा। अब इसमें हम महत्वपूर्ण जानकारी और दे देते हैं ताकि आप जो है उन जानकारियों से बिल्कुल परिपूर्ण हैं। अब इस आंदोलन का प्रमुख कारण क्या था, तो कारण में अगर हम देखें तो अभी हमने चर्चा किया कि उनकी जो शोषणकारी नीति थी जिससे किसानों के अंदर असंतोष उत्पन्न हुआ, अकाल की निरंतरता बढ़ती जा रही थी, लेकिन इनकी भू राजस्व नीतियां कम नहीं होती थी। अंग्रेजों की जो लूटपाट थी वो अपने चरम सीमा पे थी। यहाँ के जो भी प्रमुख व्यवसाय थे उनको वो समाप्त करते जा रहे थे, जिससे लोगों के अंदर असंतोष बढ़ता जा रहा था और आर्थिक मंदी अपने चरम सीमा पर आ गई। तो मित्रों जाहिर सी बात है कि विद्रोह होगा, और इस विद्रोह को दमन किसने किया, तो यह इंपॉर्टेंट है। तो दमनकर्ता जो था वह वॉरेन हेस्टिंग्स। कौन? वॉरेन हेस्टिंग्स जो था इस विद्रोह को दमन करने में सफल हुआ। तो आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है मित्रों, तो आइए अब अगले दूसरे विद्रोह पे आते हैं। यह भी विद्रोह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से भी। तो फकीर विद्रोह, या मित्रों जो फकीर विद्रोह था यह भी बंगाल में हुआ। कब हुआ? 1776 से 77 ईस्वी में। यह एक मित्रों धार्मिक विद्रोह था। तो धार्मिक विद्रोह था तो इसका मतलब कि कोई दो धर्म, धर्म से संबंधित, तो जो घुमक्कड़ मुसलमान फकीरों के गुट द्वारा किया गया था। तो आप लोग देखते होंगे कि आपके घरों घरों में कुछ फकीर बाबा लोग आते हैं और आपसे जो है कुछ अनाज लेते हैं। ठीक है मित्रों, तो वह जो फकीर हैं उन गुटों के द्वारा हुआ था। तो ये जो मुसलमान फकीर थे ये वॉन्डरिंग मैन थे, घुमक्कड़ आदमी। ठीक है मित्रों, तो अब ये जो इस विद्रोह के प्रमुख नेता थे उनके विषय में हम आपसे बात कर लेते हैं। तो इस विद्रोह के प्रमुख नेता जो थे वह मजनूम शाह। क्या थे? मजनूम शाह प्रमुख नेता थे, जिन्होंने जमींदारों और किसा जमींदारों से, जो जमींदार लोग होते थे वो जबरन किसानों से धन की वसूली करते थे, उसका इन्होंने विद्रोह किया। ठीक है मित्रों, तो प्रमुख नेता कौन थे? मजनूम शाह जो थे प्रमुख नेता थे। वो जमींदारों का विरोध किए। क्यों? क्योंकि वो का विरोध किए, क्योंकि ये जो थे किसानों से जबरन धन की वसूली करते थे। धन वसूली किससे करते थे? किसानों से जबरन किया करते थे, जिससे लोगों के अंदर असंतोष बढ़ा। ठीक है मित्रों, अब आइए चर्चा करते हैं पाइक विद्रोह, बहुत ही महत्वपूर्ण विद्रोह और आपके एग्जाम के भी दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण। मित्रों प्लीज, आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, मेरे लिए एक मेहनत कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको चीज़ें समझ में तो आती है, क्योंकि एक अध्यापक जो है वो परिपूर्ण नहीं रहता। अगर चीज़ें समझ में आ रही है तो आप कमेंट करके बताएँ। और दूसरी चीज़, आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप चीज़ों को शेयर करेंगे तो और लोग भी लाभ उठाएँगे। और कमेंट करके आप बताइए कि आपको और क्या मटेरियल की आवश्यकता है, क्योंकि आप भी बताएँगे तो आपके लिए वो वीडियोस आएँगे। तो कई भी लोग अगर कमेंट करके बताएँगे तो उन पे एक वीडियोस बनेगा, और जो आपको नहीं समझ में आया वो हमें बताइए, तो हम आपके लिए एक अलग से, अ, वीडियो बना के यह बताएँगे कि यह चीज़ ये है। ठीक है मित्रों, तो पाइक विद्रोह जो था मित्रों वह 1817 से 1825 ईस्वी में हुआ। अब मित्रों यह जानना जरूरी है कि यह विद्रोह कहाँ से संबंधित है। तो यह विद्रोह जो है उड़ीसा में एक पाइक जाति पाई जाती है। तो पाइक जाति कहाँ पाई जाती है? उड़ीसा में। पाइक विद्रोह कहाँ संबंधित? उड़ीसा में। तो पाइक जाति द्वारा जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी था उसके विरुद्ध इन्होंने एक सशस्त्र विद्रोह किया। सशस्त्र मतलब कि शस्त्र द्वारा, अहिंसा से नहीं, हिंसक विद्रोह। यह उड़ीसा के खुर्दा जिले से शुरू हुआ। तो पाइक विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ? उड़ीसा के खुर्दा जिले से शुरू हुआ। और इस आंदोलन से संबंधित, विद्रोह से संबंधित प्रमुख नेता जो थे, वो जो नेतृत्व करता थे वो थे बक्सी, बक्सी, बक्सी जगबंधु, बक्सी जगबंधु विद्याधर। कौन थे मित्रों? विद्याधर। बगदीश जगबंधु विद्याधर जो थे प्रमुख नेतृत्व करता थे। और आगे चलकर मित्रों 1825 तक यह विद्रोह का दमन हो गया, खत्म हो गया। यह नोट कर लीजिएगा। अब हम अगले विद्रोह पर चर्चा करते हैं, अहोम विद्रोह। अहोम विद्रोह मित्रों असम में हुआ किस सन में? 1828 से 1833 में। यह बात थी 1824 की, जहां पे बर्मा युद्ध हुआ था। और उसके बाद अंग्रेजों ने उत्तरी असम पर अपना अधिकार कर लिया। अब जब अंग्रेजों ने उत्तरी असम पर अपना अधिकार किया तो जाहिर सी बात है कि वो लोग विद्रोह करेंगे। तो जिससे असम के एक अहोम वंश के लोग थे, तो अहोम वंश कहाँ से संबंधित है? असम से संबंधित है। अहोम वंश के जो उत्तराधिकारी थे उन्होंने यह चीज नापसंद किया और ईस्ट इंडिया कंपनी से असम छोड़कर जाने का, असम से छोड़कर वो चले जाएं, इसके, इसलिए इन्होंने विद्रोह को शुरू किया। तो 1824 में बर्मा युद्ध के बाद अंग्रेजों ने उत्तरी सीमा पर अधिकार किया, जिसके कारण अहोम वंश वाले नाराज हुए और उनके जो उत्तराधिकारी थे उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी से असम छोड़कर चले जाने को कहा और नहीं माने तो विद्रोह जो है वह चरम सीमा पे पहुंच गया। अब इस विद्रोह के प्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो अहोम वंश के गोमधर कुंवर, गोमधर कुंवर, गोमधर कुंवर जो थे वो नेतृत्वकर्ता थे। ठीक है मित्रों, तो यह आप जो है नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं फराजी, इसको फराजी विद्रोह भी करते हैं, कहते हैं। यह बंगाल में हुआ था 1838 से अठारह सौ सत्तावन। तो फराजी विद्रोह कब हुआ था? बंगाल में, बंगाल में 1838 से अठारह सौ सत्तावन। तो फरेजी विद्रोह का सूत्रपात जो था वह शरीयतुल्ला द्वारा बंगाल में किया गया। तो कहाँ हुआ? बंगाल में। नेतृत्वकर्ता शरीयतुल्ला और इसका प्रचार प्रसार शरीयतुल्ला के पुत्र मोहम्मद मोहसिन, जिनको दादू मियाँ कहा जाता है, ने किया। ठीक है मित्रों, तो यह जो है आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है मित्रों, आगे चलते हैं। तो आगे है गडकरी विद्रोह, इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण भी है। तो गडकरी विद्रोह कब हुआ? एग्जाम में पूछ लिया गडकरी विद्रोह कब हुआ? तो गडकरी विद्रोह मित्रों 1844 ईस्वी में हुआ। अब गडकरी विद्रोह जो था मित्रों वह कहाँ से संबंधित? तो महाराष्ट्र के कोल्हापुर। तो महाराष्ट्र के कोल्हापुर में यह आंदोलन हुआ। गडकरी लोग मराठों, गडकरी लोग मराठों के किलों में कार्यरत वंशानुगत सैनिक थे। कहाँ पे? तो गडकरी लोग मराठों के किलों में कार्यरत वंशानुगत, वंश के आधार पर, इनके यहाँ एक वंशावली प्रणाली चलती थी सैनिकों की, तो वो सैनिक थे। और यह आंदोलन कहाँ हुआ? महाराष्ट्र के कोल्हापुर में। और इस विद्रोह के नेतृत्व दाजी कृष्ण पंडित ने किया। कौन? गाजी दाजी कृष्ण पंडित ने किया। एक इंपॉर्टेंट बात आप नोट कर लीजिएगा कि जो ये गडकरी लोग थे, गडकरी लोग जो थे मित्रों, गडकरी लोग जो थे गटकरी, इन्होंने मित्रों समनगढ़, समनगढ़, फिर मित्रों समनगढ़ में इन्होंने ये किला है मित्रों, फिर दूसरा भूदरगढ़, समनगढ़, फिर भूदरगढ़ गढ़, इन किलों को इन्होंने जीत लिया और इस पर अपना अधिकार कर लिया। ठीक है मित्रों, जिसके कारण इनको अंग्रेजी सरकार ने, इनको अंग्रेजी सरकार ने दबाने का प्रयास किया और दबाने में आगे चलकर सफल भी हुए, लेकिन इन्होंने जो है मित्रों सफल हुए, लेकिन इन्होंने जो मित्रों समनगढ़ और भूदरगढ़ जैसे स्थान पर, किलों पर इन्होंने अपना अधिकार कर लिया। अब बात करते हैं कोल विद्रोह। यह मित्रों जो कोल विद्रोह है यह 1831 से 32 ईस्वी में हुआ। अब ये जो मित्रों कोल विद्रोह है यह इसका क्षेत्र क्या था? तो इसका क्षेत्र मित्रों छोटा नागपुर पठार था। कोल विद्रोह का क्षेत्र छोटा नागपुर पठार था। इस आंदोलन के प्रमुख नेता बुद्धो भगत थे। कौन थे? बुद्धो भगत थे। और इस विद्रोह का जो स्वरूप था मित्रों, तो स्वरूप जो था इसका, यह मित्रों आर्थिक व राजनीतिक था। आर्थिक व राजनीतिक था। और यह मित्रों जो विद्रोह पनपने का कारण था, यह विद्रोह अचानक पनप तो गया नहीं, जिसके पीछे कुछ कारण था। तो जमींदार जो थे, जमींदार और ठेकेदार, ये जमींदार और ठेकेदार जो थे मित्रों, इनका समाज पे, किसानों पर लगातार दबाव बढ़ता चला जा रहा था। दबाव किस पर? किसानों पर दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ने के कारण किसान लोग और ज़्यादा नाराज़ होने लगे, क्योंकि इतना लगान वो दे नहीं पाते थे, क्योंकि किसानों की जो भूमि है वह एक प्रकार से देखें तो मौसम पे भी डिपेंड है, निर्भर है। मौसम अच्छी तो अच्छी बारिश, मौसम खराब तो नहीं पैदावार। उसके बावजूद भी यह लोग वसूली करते थे राजस्व का, जिससे लोग नाराज थे। अब ये मित्रों कोल वाले हैं कौन, इसका भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो छोटा नागपुर जो क्षेत्र है, ये जो छोटा नागपुर का क्षेत्र है मित्रों, इसमें मुंडा, ओराव, मुंडा, ओराव, हो, महाली, ये जनजातियाँ निवास करती हैं। मुंडा, ओराव, हो, महाली, ओराव, ठीक है मित्रों, ओराव, हो, महाली, ये मित्रों चार जनजाति हैं। इन्हीं चारों को क्या कहा जाता है? कोल कहा जाता है। ठीक है मित्रों, कोल कहा जाता है। कोल कहाँ पे है? छोटा नागपुर। कौन? मुंडा, ओराव, हो, महाली, इन जनजातियों को कोल कहा जाता है। ठीक है मित्रों, तो यह जो है याद कर लीजिएगा। और अंतोगत्वा 1848 तक इस आंदोलन को कुचल दिया गया। ठीक है मित्रों, अब आगे बात करते हैं हूल या संथाल विद्रोह। क्या? हूल या संथाल विद्रोह, मतलब कि हूल को संथाल विद्रोह भी कहते हैं। और यह हुआ था मित्रों 1855 से 56 ईस्वी में। इस विद्रोह के जो प्रमुख नेता थे वो थे मित्रों सिद्धो व कान्हू। कौन? सिद्धो व कान्हू। इस विद्रोह का प्रमुख क्षेत्र दामन एको, दामन एको संथाल परगना, जिसको भागलपुर से राजमहल की पहाड़ियों का क्षेत्र पलामू, छोटा नागपुर इत्यादि में फैला हुआ था। कहाँ कहाँ? तो दामन एको या संथाल परगना जो भागलपुर से राजमहल की पहाड़ियों का क्षेत्र लगाता है और पलामू और छोटा नागपुर इत्यादि जगह फैला हुआ था। अब मित्रों इसमें महत्वपूर्ण जानकारी यह दिए दिया जाए कि इसका कारण क्या था। कारण भी जानना अति आवश्यक है। तो कारण में था अंग्रेजी उपनिवेशवाद, अंग्रेजी उपनिवेशवाद अर्थात की शोषणकारी नीति, शोषणकारी नीति। फिर मित्रों महाजनों द्वारा अत्यधिक ब्याज वसूली, महाजनों द्वारा, महाजनों द्वारा अत्यधिक, महाजनों द्वारा अत्यधिक ब्याज वसूली द्वारा अत्यधिक ब्याज वसूली। अब ये महाजनों द्वारा ब्याज वसूली आपको बता दें, जो गरीब किसान होते हैं मित्रों, वो महाजनों से ब्याज लेते हैं, पैसे मतलब धन लेते हैं, ऋण लेते हैं। तो महाजन उसको ऋण ऐसे नहीं देता कि मैं आपके ऊपर इतना ब्याज लगा रहा हूँ, अब मुझे इतना ब्याज आप हर महीने दीजिए तभी जाके मैं ऋण दूंगा। और किसान जो है ऋण लेता है मित्रों अपने भूभाग पर, अपने ज़मीन पर अनाज उत्पादन करने के लिए। अब मान लीजिए कि उसने इस भूभाग पर, ज़मीन पर उत्पादन करने के लिए ऋण लिया महाजन से, अब अचानक बारिश हुई या नहीं हुई, मान लो कि बारिश बहुत ज़्यादा हो गई, फसल बर्बाद, या नहीं हुई तो भी फसल बर्बाद। अब जो इससे ऋण लिया गया है महाजन से, अब जो महाजन से ऋण लिया गया है, अब मान लीजिए कि इस ऋण को वह चुका नहीं पा रहा है, तो यह भूभाग जो है मित्रों कौन वसूल लेता था? महाजन। अब ये बताइए कि किसान के ऊपर ये शोषणकारी नीति है कि नहीं? तो है, तो यही कारण था कि यह सब विद्रोह हुआ। पुलिस में व्याप्त भ्रष्टाचार, संथालों की गरीबी, अंग्रेजी अदालतों से न्याय न मिलना, यह सब मित्रों विद्रोह का प्रमुख कारण बना। ठीक है मित्रों, तो यह चीज आप लोग याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम के संबंधित महत्वपूर्ण है। लेकिन एक जानकारी इसमें और दे देते हैं। तो मित्रों 1856 में भागलपुर, 1856 में भागलपुर, भागलपुर 1856 में भागलपुर के कमिश्नर ब्राउन, कौन? भागलपुर के कमिश्नर ब्राउन और major general Lloyd, major general Lloyd, इन्होंने इस विद्रोह का दमन कर दिया। ठीक है मित्रों, यह याद कर लीजिएगा, खैर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बात करते हैं मुंडा विद्रोह, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1899 से 1900 ईस्वी में मुंडा विद्रोह हुआ। अब मित्रों इसके नेतृत्वकर्ता जो थे वह बिरसा मुंडा थे। बिरसा मुंडा के नेतृत्व में यह विद्रोह हुआ। कहाँ पे हुआ? छोटा नागपुर, वर्तमान जो छोटा नागपुर का है वह झारखंड में स्थित है, के क्षेत्र में इस अवधि का सर्वाधिक चर्चित आदिवासी विद्रोह था। तो इंपॉर्टेंट ज्यादा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट अर्थात कि ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो बिरसा मुंडा विद्रोह को उल्लुगान विद्रोह या महान हलचल के रूप में भी जाना जाता है। पूछ लिया मुंडा विद्रोह को और किस नाम से जाना जाता है, तो दे दिया गया कि उलगुलान विद्रोह और कुछ विद्रोह दे दिया गया, तो क्या आंसर? उलगुलान विद्रोह के नाम से जाना जाता है या महान हलचल। अब मित्रों इस विद्रोह में सबसे अच्छी बात कि महिलाओं की भी भूमिका देखने को मिली। अब सन देखिए 1899 और 1900 के बीच में यदि किसी विद्रोह में महिलाओं की भूमिका देखने को मिलेगी तो वह विद्रोह ज़्यादा महत्वपूर्ण एग्जाम के दृष्टिकोण से हो जाता है। तो यह आप विद्रोह याद रखिएगा। ठीक है मित्रों, तो आगे चर्चा करते हैं एग्जाम के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण है, खासी विद्रोह।
अब ये जो मित्रों खासी विद्रोह था, यह अठारह सौ सत्तावन से 1833 ईस्वी में बंगाल में हुआ। तो बंगाल के पूरब में जैंतिया और पश्चिम में गारो पहाड़ियों मेघालय के बीच खासी लोग निवास करते हैं। कहाँ पे निवास करते हैं? तो बंगाल के पूरब में जैंतिया और पश्चिम में गारो पहाड़िया, गारो पहाड़ी कहाँ है? मेघालय में इस वक्त है, के बीच खासी लोग निवास करते हैं। इसमें महत्वपूर्ण जानकारी आप नोट कर लीजिए। तो 1824 में अंग्रेजों ने कहाँ पे अधिकार कर लिया? ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर। ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया। अंग्रेज ने अधिकार कर लिया। अंग्रेज का क्या हो गया? अधिकार हो गया। कहाँ पे? ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर। अब जब यहाँ पे अधिकार हो गया तो असम और सिलहट, असम और सिलहट, इनके बीच जो मित्रों मार्ग है, सैन्य मार्ग स्थापित था, उसके लिए एक सड़क बनाने की योजना बनी। यह पहले नोट कर लीजिए कि 1824 ईस्वी में ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया। तो असम व सिलहट के बीच एक सैन्य मार्ग स्थापित करने हेतु, सैन्य मार्ग स्थापित करने हेतु एक सड़क बनाने की योजना बनाई गई। तो खासी मुखिया जो तीरथ सिंह थे, वो नहीं चाहते थे कि यह सैन्य मार्ग बने। कौन? खासी के मुखिया जो थे तीरथ सिंह। कौन? तीरथ सिंह। वो नहीं चाहते थे कि यह सैन्य मार्ग बने। इसी के कारण मित्रों यह खासी विद्रोह हुआ। तो खासी विद्रोह क्यों हुआ? तो 1824 में ब्रह्मपुत्र नदी घाटी पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया और इसके तहत उन्होंने क्या काम किया कि असम और सिलहट के सैन्य के मार्ग पर एक सैन्य मार्ग बनाने की इन्होंने योजना बनाई। तो इसका विद्रोह करने के लिए खासी मुखिया तीरथ सिंह ने बहुत ज़्यादा तीव्र गति से विद्रोह किया और मित्रों अंतोगत्वा 1833 तक इस विद्रोह का दमन कर दिया गया। ठीक है मित्रों, अब आगे चर्चा करते हैं मणिपुर नागा विद्रोह। तो मणिपुर नागा विद्रोह पे चर्चा कर लेते हैं। तो मणिपुर नागा विद्रोह जो था मित्रों, इस आंदोलन का प्रारंभ रोंगमई जदोनांग ने किया। कौन? रोंगमई जदोनांग ने किया। इस आंदोलन का उद्देश्य जो था मित्रों, सामाजिक एकता लाना, पुराने रीति रिवाजों को खत्म करना, तथा प्राचीन धर्म को पुनर्जीवित करना। अर्थात सामाजिक एकता, मतलब कि इस विद्रोह को देखिए मित्रों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका उद्देश्य देखिए। सामाजिक एकता अर्थात कि समाज में सभी धर्म जाति सब लोग एक हों। पुराने रीति रिवाज, जो पुराने रीति रिवाज हमारे विकास में बाधक है, रोड़ा है, हम उन रीति रिवाजों को क्यों ढोएं, खत्म कर देते हैं। तो ये रीति रिवाजों को खत्म करना चाहते थे और प्राचीन धर्म, जिस धर्म में हमारे सत्य की बातें की गई हैं, उन धर्म का पुनर्जीवन दिया जाए, अर्थात कि वह धर्म पुनर्जीवित हो। तो इसका उद्देश्य था। और मित्रों, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको नोट करा देते हैं। तो पहला पॉइंट नोट करिए कि अगस्त 1931 में, अगस्त 1931 में, अगस्त 1931 में क्या हुआ, ब्रिटिश सरकार ने जदोनांग, जदोनांग को फांसी दे दी। ठीक है मित्रों, जदोनांग को फांसी हो गई अगस्त 1931 में। ब्रिटिश सरकार ने इनको जदोनांग को फांसी दे दी। अब जदोनांग की फांसी हो गई तो एक सत्रह वर्षीय नागा युवती, बहुत ही महत्वपूर्ण है, गैडी नल्लियो, आराम से इसको सुनिए और समझिए। गैडी नल्लियो ये कितने वर्षीय थी? सत्रह वर्षीय महिला थी। ठीक है, गैडी नल्लियो सत्रह वर्षीय युवती थी। उन्होंने इस फांसी का विद्रोह किया और इस आंदोलन का नेतृत्व संभाला। ठीक है मित्रों, इस आंदोलन का इन्होंने फिर नेतृत्व संभाला। ठीक है मित्रों, तो यह जो है आप नोट कर लीजिएगा। गैडू नल्लियो ने, ये जो गैडी नल्लियो थी, इन्होंने अपने आदिवासी आंदोलन को गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन से जुड़ा, यह याद कर लीजिएगा, इसको मैं आगे बताऊंगा भी सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो गैडी नल्लियो ने अपने आंदोलन को, जो आदिवासी आंदोलन था, उससे किससे जोड़ा? तो गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन से जोड़ दिया, सविनय अवज्ञा आंदोलन से जोड़ा। ठीक है मित्रों, यह आप नोट कर लीजिएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन से जोड़ा। ठीक है मित्रों, तो यह आप नोट कर लीजिएगा। फिर अंतोगत्वा 1932 में इनको गिरफ्तार कर लिया गया, इनको गिरफ्तार कर लिया गया कब? 1932 में। और इम्पॉर्टेंट चीज इसमें नोट करिए, जो गैडी नल्लियो थी इनको आज़ाद हिंद फौज ने क्या दिया? रानी की उपाधि दी। रानी की उपाधि कौन दिया? आज़ाद हिंद फौज। आज़ाद हिंद फौज ने इनको रानी की उपाधि दी। किसको? गैडी नल्यू को। गैडी नल्यू को रानी की उपाधि। गैडी नल्यू को, गैडी नल्यू को किसका उपाधि दी गई? रानी की उपाधि किसके द्वारा? आज़ाद, आज़ाद हिंद फौज के द्वारा। ठीक है मित्रों, तो यह आप नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं बहुत महत्वपूर्ण विद्रोह, नील विद्रोह। कब? अठारह सौ उनसठ से 60 के बीच में एक नील विद्रोह हुआ। यह मित्रों कृषक आंदोलन था। इन्होंने कुछ मांग की, उन मांगों को ठुकराया गया, जिसके कारण यह विद्रोह देखने को मिला। आइए चर्चा करते हैं कि क्या बात थी इस विद्रोह में। तो कहाँ पे हुआ? बंगाल में हुआ। ठीक है मित्रों, बंगाल में हुआ। बंगाल के वे काश्तकार जो अपनी खेत, खेतों में चावल की खेती करना चाहते थे। ठीक है मित्रों, किसका? चावल की खेती। परंतु यूरोपीय व्यापारियों द्वारा जबरन नील की खेती के लिए विवश किया जाता था। इनकार करने पर किसानों को नील बागान मालिकों के दमन चक्र का सामना करना पड़ता था। मित्रों, यह नील की खेती क्यों की जाती थी इनके खेतों में? तो क्या हुआ कि उस वक्त ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन चल रहा था, तो वहाँ पे इनको रंग चाहिए था वस्त्रों के लिए, इसी कारण ये नील की खेती कराते थे। लेकिन नील की खेती से ज़मीन की उपजाऊ क्षमता जो है मित्रों वह ख़त्म हो जाती थी। तो नील विद्रोह मित्रों इतना बड़े स्तर पे किसानों ने किया कि यह जो है भारतीय किसानों का पहला सफल विद्रोह बनकर सामने आया। और मित्रों, इस नील विद्रोह को हम और अच्छी तरीके से गांधी के चैप्टर में पढ़ेंगे तो वहाँ पे और चीज़ें समझेंगे। यहाँ पे जितना आपके महत्वपूर्ण चीज़ें हैं मैं उतना ही आपको बताते हुए चलता हूँ। अब मित्रों बात करते हैं दक्कन विद्रोह। दक्कन विद्रोह मित्रों 1874 और 75 ईस्वी में हुआ। ठीक है मित्रों, दक्कन विद्रोह 1874 और 75 ईस्वी में हुआ। महाराष्ट्र के पुणे और अहमदनगर दक्कन जिलों में किसानों ने साहूकारों के खिलाफ विद्रोह किया। विद्रोह का आधार जो था मित्रों वह था रैयतवाड़ी व्यवस्था। यह मैंने रैयतवाड़ी व्यवस्था बहुत अच्छे से पढ़ाया है, आप इसको समझने के लिए हमारे पिछले वीडियो को देखिए, वहाँ पे हम आपको अच्छी तरीके से बताया है। ठीक है, तो इसके पहले आप उस वीडियो को देखिए तो आप समझ जाएँगे रैयतवाड़ी व्यवस्था। तो दक्कन विद्रोह कहाँ संबंधित? महाराष्ट्र के पुणे और अहमदनगर दक्कन जिलों में किसानों ने साहूकारों के खिलाफ यह विद्रोह किया, जिसका आधार था रैयतवाड़ी। अब बात करते पागलपंथी विद्रोह। पागलपंथी विद्रोह मित्रों बंगाल में हुआ। कहाँ पे हुआ पागलपंथी विद्रोह? तो बंगाल में यह विद्रोह हुआ। यह विद्रोह विद्रोह जो था मित्रों उत्तरी बंगाल में करम शाह द्वारा चलाया गया। करम शाह द्वारा चलाया गया, जो अर्धधार्मिक प्रकृति का था, जो सत्य, समानता व भाईचारे के सिद्धांतों का समर्थन करता था। जाहिर सी बात है मित्रों, सत्य, समानता और भाईचारे में बहुत बड़ा ताकत है। जब हम सत्य से कार्य करते हैं तो चीज़ों में हमें डर नहीं रहता। जब हम समानता लाने का प्रयास करते हैं तो इससे ये होता है कि अमीर और गरीब के बीच की खाई समाप्त हो रही है। जब हम भाईचारे की बात करते हैं तो हम जो है मित्रों यह सोचते हैं कि हम सब एक हैं, अर्थात कि हमारे अंदर एक बंधुत्व की विचारधारा है। आज हमने संविधान की प्रस्तावना में इन सब चीज़ों को एडॉप्ट किया है। आज जो हमारा प्रस्तावना बनकर हमारे सम्मुख या हमारे बीच में है तो उसके पीछे उसका महत्वपूर्ण कारण है। यह सब विद्रोह का परिणाम है। इन सब विद्रोह का एक उसमें ज्वलंत चीज़ों को समाहित किया गया है, क्योंकि हम लोगों ने एक बहुत बड़ा संघर्ष की लड़ाई लड़ा है इन सब चीज़ों को पाने के लिए। हमने संविधान में सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक लोकतंत्र को स्थापित किया है। हमने संविधान में स्वतंत्रता की बात की गई है। हमारे संविधान की प्रस्तावना में समानता की बात की गई है, बंधुत्व की बात की गई, अखंडता की बात की गई है। तो यह सब चीज़ें जो बात की गई है उन सब का कारण इन सब का एक मेहनत, संघर्ष है। ठीक है मित्रों, तो इसी कारण हमें अपने संविधान का सम्मान करना चाहिए, हमें अपने राष्ट्रीय तिरंगे का सम्मान करना चाहिए, हमें मौलिक कर्तव्य में बताए गए चीज़ों का सम्मान करना चाहिए। मित्रों, आपको अपने मौलिक कर्तव्य पूरे याद होने चाहिए, प्रस्तावना आपको याद होना चाहिए, फंडामेंटल राइट्स मौलिक अधिकार याद होना चाहिए, नीति निर्देशक तत्व याद होना चाहिए, क्योंकि यह सब आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है।
अब मित्रों आगे बात करते हैं कि सत्य, समानता व भाईचारे के सिद्धांतों के समर्थन हेतु था। इस विद्रोह का मुख्य कारण था जमींदारों के शोषण के विरुद्ध कृषकों की नाराजगी। तो मोटा मोटा देखें मित्रों, जितना विद्रोह हो रहा था तो वह ब्रिटिश कालीन भू राजस्व नीति जो थी वह बहुत ही दमनकारी थी और किसानों के लिए शोषणकारी थी। वह ब्रिटिश जो था वो यहाँ पे सिर्फ एक महत्वपूर्ण कार्य करने के लिए आया था, अपने मातृदेश के लिए हमारे देश से रॉ मटेरियल ले जाने के लिए। ठीक है मित्रों, उसी के कारण इसने यहाँ पे मात्र विकास किया। तो उसका उद्देश्य था ताकि हम आसानी से एक एक स्टेट से यहाँ सामान ले जा सकें। तो पागलपंथी विद्रोह जो था वह बंगाल में करम शाह द्वारा चलाया गया अर्धधार्मिक प्रकृति का था। ठीक है मित्रों, और इस विद्रोह का जो क्षेत्र था वह याद कर लीजिए आप लोग, तो वह मित्रों क्षेत्र था शेरपुर से लेकर शेरपुर से लेकर गारो की पहाड़ियां तक। ठीक है मित्रों, गारो की पहाड़ियां तक। तो यह आप नोट कर लीजिएगा, शेरपुर से लेकर गारो की पहाड़ियों तक इसका क्षेत्र था। ठीक है, और 1850 तक यह क्षेत्र उपद्रवग्रस्त बना रहा। ठीक है मित्रों, तो यह नोट कर लीजिएगा आप लोग। अब बात करते हैं मोपला विद्रोह, बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। तो मोपला विद्रोह मित्रों 1836 में भी देखने को मिला और अगस्त दिसंबर 1921 में भी देखने को मिला। आपके अगस्त उन्नीस सौ, आपके 1920 ईस्वी में मित्रों क्या चल रहा था? 1919 में रॉलेट एक्ट आया, फिर 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड, फिर खिलाफत आंदोलन। तो इन सब के बाद केरल में मोपला विद्रोह भी देखने को मिला। तो आइए बात कर लेते हैं। तो केरल के मालाबार तट पर यह आंदोलन किया गया। तो मोपला विद्रोह कहाँ से संबंधित? केरल से। मोपला लोग मालाबार तटीय क्षेत्र में रहने वाले, मालाबार तटीय क्षेत्र में रहने वाले इस्लाम धर्म में धर्मांतरित अरबी एवं मलयाली मुसलमान थे, जो कि निम्न दर्जे के किसान थे। अपने पहले चरण में यह विद्रोह अन्य विद्रोह से इस रूप में भिन्न था कि इसमें शोषण व शोषितों के धर्म में अंतर था। किसके? शोषण व शोषितों के धर्म में अंतर था। अब कुछ महत्वपूर्ण आंदोलन पर चर्चा कर लेते हैं। विद्रोह तो हमने देख लिया, तो एका आंदोलन। तो मित्रों एका आंदोलन जो था वह 1921 के अंत और 1922 के प्रारंभ तक अवध का किसान आंदोलन, अवध का किसान आंदोलन हरदोई, बहराइच तथा सीतापुर में एका आंदोलन के रूप में चलता रहा। तो कहाँ पे?
किसान आंदो-, अवध का किसान आंदोलन हरदोई, बहराइच तथा सीतापुर में एका आंदोलन के रूप में चलता रहा। इस आंदो-, आंदोलन का जो कारण था, किसानों की जोत भूमि, किसानों की जोत भूमि, यह समझिए आप लोग, किसानों की जोत भूमि पर उनका दखल संबंधी अधिकार नहीं था। किसानों की जोत भूमि में दखल संबंधी अधिकार नहीं था, जिसके कारण उनके अंदर असंतोष उत्पन्न हुआ। परंतु 1922 तक अंग्रेजों ने इस आंदोलन का दमन कर दिया। ठीक है मित्रों, नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं अखिल भारतीय किसान सभा 1936। तो अखिल भारतीय जो किसान सभा थी मित्रों, 1936 में बिहार किसान सभा, आंध्र प्रांतीय किसान सभा तथा किसान संघ को मिलाकर, ठीक है, कितने, 1936 में बिहार किसान सभा, आंध्र प्रांतीय किसान सभा तथा किसान संघ को मिलाकर एक अखिल भारतीय किसान संगठन बना, जिसे क्या नाम से जानते हैं? अखिल भारतीय किसान सभा के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो यह आप नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं तेभागा आंदोलन, इंपॉर्टेंट है, 1946 का है और एग्जाम के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है, तो चर्चा कर लेते हैं। ये जो तेभागा आंदोलन था मित्रों, इसके नेता जो थे कंपाराम सिंह एवं भवन सिंह थे। कौन? तेभागा आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? तो तेभागा आंदोलन के प्रमुख नेता जो थे वह कंपाराम सिंह एवं भवन सिंह थे। तेभागा आंदोलन कब हुआ? तो 1946 ईस्वी में हुआ। बंगाल किसान सभा के नेतृत्व, ये थोड़ा नेतृत्व आप सही कर लीजिएगा, नेतृत्व, नेतृत्व में सभाओं एवं प्रदर्शनियों का आयोजन किया गया तथा तिभागा चाई, हम दो तिहाई भाग चाहिए एवं इंकलाब जिंदाबाद जैसे नारे लगाए गए। तो यह आंदोलन के प्रमुख नेता कौन? कंपाराम, कंपाराम सिंह एवं भवन सिंह। और इसका नेतृत्व जो था किसान, बंगाल किसान सभा के नेतृत्व में सभाओं एवं प्रदर्शनियों का आयोजन किया गया तथा जो नारे थे तिभागा चाहिए, हमें दो तिहाई भाग चाहिए एवं इंकलाब जिंदाबाद जैसे नारे लगाए गए। और उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में सरकार ने बरगदार अधिनियम बनाया और किसानों की अधिकांश मांगे मान ली गई, अर्थात कि यह आंदोलन जो था वह काफी हद तक सफल रहा। ठीक है मित्रों, तो यह नोट कर लीजिएगा।
अब बात कर ले तेलंगाना आंदोलन। तो तेलंगाना आंदोलन जो था मित्रों, वह 1946 से इक्यावन ईस्वी में हुआ। कब हुआ? 1946 से इक्यावन ईस्वी में हुआ। इस समय तेलंगाना हैदराबाद रियासत का अंग था। उस समय तेलंगाना किसका था? हैदराबाद रियासत का अंग था। ठीक है मित्रों, तो यह आप जानते रहिए। यहाँ तेलुगु भाषी किसानों का विद्रोह जमींदारों के समर्थक, पुलिस और उनके गुंडों के प्रति था। किसानों का विद्रोह किसके प्रति? जमींदारों के जो समर्थक, पुलिस और गुंडों के प्रति था। ठीक है मित्रों, और यह विशेषकर नागालैंडों के किसानों ने हिंसात्मक विद्रोह किया, अर्थात कि यह एक सशस्त्र विद्रोह था, हिंसा के रूप में विद्रोह था। और नालगोंडा, नालगोंडा के किसान जो थे वह इन्होंने हिंसात्मक विद्रोह किया। नालगोंडा, ठीक है मित्रों, यह नालगोंडा है। तो इस समय तेलंगाना हैदराबाद रियासत का अंग है और नालगोंडा के किसानों ने हिंसात्मक विद्रोह किया क्योंकि वो जमींदारों के समर्थक पुलिस और गुंडों के प्रति नाराज थे। तो मित्रों, यह जो प्रमुख विद्रोह और आंदोलन था, इस पे हमने चर्चा कर ली और इस पे हम कुछ एमसीक्यू भी हल कराएंगे और आप लोग नोट कर लीजिएगा, आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। और हम आगे भी आपके लिए वीडियोस बनाएंगे। अभी कुछ देर में आपके करंट अफेयर की भी वीडियोस आएंगे, आप लोग जुड़े रहिए। आपके एग्ज़ाम की तैयारी आपके NIRNAY ACADEMY के चैनल पे हो रहा है। अधिक से अधिक लोगों को बताइए कि NIRNAY ACADEMY में लगातार वीडियोस पढ़ रहे हैं, आपके एग्ज़ाम की पूरी तैयारी की जा रही है। आप टेलीग्राम से भी जुड़िए, वहाँ पे भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दी जा रही हैं, तो उसका लाभ उठाइए आप लोग। यह जो छुट्टियों का दौर चल रहा है लॉकडाउन में, उसका घर बैठे आप लाभ उठाकर बहुत अधिक जल्दी से सफलता पा सकते हैं और एक साथ आप दो-दो सफलता पाएंगे। एक तो लॉकडाउन का पालन करेंगे, दूसरी चीज़ आप अपने एग्ज़ाम की भी तैयारी करेंगे। तो मित्रों, आप जुड़े रहिए, आपके लिए फिर से हम वीडियो लाएंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।